आप सभी के साथ लेटेस्ट ही बजट आते ही मैंने इंकम टेक्स के चेंजिस की वीडियो शेयर कर ली दी मेरे चानल पे जाके वीडियो में आप देख सकते हैं यह है न्यूस लाबरेट की वीडियो जिसे आप सभी ने बहुत अप्रिशेयट करा इसमें एक एमनेस्टी स्कीम भी है इंकम टेक्स के चो मैंने आपके साथ शेयर करें आप बहुत सारे परसंस बॉल रहे थे कि माम क्या जीस्ट में भी चेंजिस हुए वो हमें बताइए और आपको जानना जरूरी है अगर आप प्रोफेशनल हैं जीस्ट में अपनी खुद की प्रैक्टिस करते हैं तो आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप इसे अच्छे से समझ ले क्योंकि मैं बहुत एजी लैंग्वज में आपके साथ शेयर कर रही हूँ यहाँ स्क्रीन पे आपके सामने आर्टिकल है इस आर्टिकल में मैंने सारे चेंजेस डीटेल में कवर कर दिये हैं और वीडियो में तो आपको बताई रही हूँ तो पहले जो change आया है वो change है GST में input service distributor की definition change करे गई है अब अगर आपको ये concept नहीं पता है ISD का तो आपको बताना चाहूंगी कि input service distributor के अंदर होता क्या है मान लीजे राम है राम का head office है राम enterprise राम ने अपने business को enhance करा धीरे धीरे अपनी कई branches बना ली राम enterprise की branch number 1, 2, 3, 4 अब होता क्या है जब इस तरह के एक ही pan पे registered head office और branch offices होते हैं कई बार कुछ common services होती है जो head office के थ्रू रोट हो जाती है जैसे example देना चाहूंगे आपको मान लो आपने auditor appoint करा राम ने auditor appoint करा अपने पूरे firm के लिए राम enterprise के लिए जो उसका head office का काम भी देखेगा और branches का का काम भी देखेगा मान लो auditor ने head office के नाम पे bill raise कर दिया 2 lakh रूपीज का उस पे लगा दिया 18% GST तो अब जो यह देखा जाए पूरा 2 lakh रूपया जो spend करा गया auditor की service पे वो सारा का सारा head office का खर्चा नहीं है अगर ऐसा कर दिया जाए कि यह पूरा खर्चा head office की books में डाल दिया जाए तो books सही picture नहीं दिखा पाएंगी आपको पता नहीं चलेगा कि किस branch में profit है किस में loss है तो यह काम आप as per accounting rules नहीं कर सकते तो इसलिए इस तरह के invoice के case में जो GST होता है ठीक है जैसे यहाँ पे मानलो 36,000 का GST है तो अब यह 36,000 का GST branch offices में भी divide करना पड़ेगा क्योंकि auditor की जो service है वो पूरे एक group के लिए ली गई है इस mechanism के लिए GAMI ने introduce कर रखा है ISD mechanism जिसमें head office अपने आपको register कराएगा as ISD और फिर यह input tax credit जो common services का है वो distribute कर देगा अपनी branches में इसका पूरा mechanism section 20 और rule 36 में भी बताया हुआ है किस तरह से distribution होता है यह था जब GST में ISD का concept आया तो इस तरह से work करना था अब एक option लोगों के पास यह थी दूसरी option persons ने अपने आप बना ली cross charge इस options में इन्होंने क्या किया यह वला rule follow नहीं किया यानि कि खुद को register नहीं किया ISD में इसके बजाए क्या किया cross charge में invoices raise कर दिये further अपनी branches को common services के लिए ठीक है तो गार्मिन ने latest July 2023 में एक circular निकाला था जिसमें गार्मिन ने बोला था कि हमें कोई दिखत नहीं है अगर आप ऐसा कर रहे हैं बट future की planning को देखते हुए future में ISD को government obsolete ना हो जाए इसकी वज़े से ISD अब compulsory कर दिया है government ने अब कोई भी enterprise इस तरह से cross charge use नहीं कर पाएगा जो अब amendment आई है उससे अब क्या यह amendment है अब आप समझे आपको अच्छे से समझ आएगी तो यहां पर screen पर आप देख सकते हैं नई definition insert कर दी गई है input service distributor की इस article में मैंने नई definition old definition दोनों cover करी गई है link description और pin comment में आपको screen पर हमारा webpage भी दिखाए दे रहा है तो मैं आपको एक बार definition पढ़ के बताती हूँ उसी के अंदर बहुत important changes है नई definition में पढ़ लेती हूँ ISD means an office of the supplier of goods or services or both which receive tax invoice toward the receipt of input service including invoices in respect of service liable to text under section 93 or 94 for on behalf of distinct person referred in section 25 and liable to this word is very important liable to distribute the input tax credit in respect of such invoices in the manner provided in section 20 ISD की definition में आप government ने cover कर दिया कि चाहे वो RCM की billing है या normal billing है दोनों ही आपको distribute करने है credits through ISD route आप liable हो इस case में ISD के लिए register कराने के लिए अगर आप इस route के थूर नहीं जाओगे तो आपका जो distribution है वो valid नहीं होगा और इसके लिए आपने आपको जो manner follow करनी है वो section 20 में बताए गई है या आप all definition भी इसकी पढ़ ले न तो यहाँ पर libel कर दिया गया पहले क्योंकि कोई hard and fast liability नहीं थी ISD में रिजिस्टर करने के यहाँ पर particular definition को change करके यह बता दिया गया और section 20 भी हाँ पर refer करा गया तो इसी के साथ section 20 में भी change कर दिया manner of distribution of credit by input service distributor यह वाला भी section पूरा change कर दिया अब होता क्या था section 20 भी है हमारे पास और इसका rule भी है rule 36 पहले section 20 में भी mechanism लिखा हुआ था input service distributor के case में credit को distribute करने का और rule में भी लिखा हुआ था तो दोनों जगा पर duplicate ही हो जाती थी अब section 20 में सिरफ यह बता दिया गया है कि जो manner है वो आपको कौन सा लेना है as may be prescribed और prescribed कहा है वो further rule में prescribed है तो जो नई definition है section 20 की वो यह आपको screen पे दिख रही है आपके लिए relevant है आप इसे आराम से पढ़ लेना ठीक है major change यह है कि rule में जो भी लिखा है वो आपको follow करना है यह था पहला change input service distributors के लिए अब आपको याद दिलाना चाहूंगे अभी latest ही ना जो हमारी manufacturers है जो पान मसाला manufacture करते हैं तो बैकू या फिर हुका गुडुका एक्सेटरा जो यह पूरी list है इनके लिए GST में special procedures insert करे गए इनके लिए export के case में भी कुछ limitations लगाए गई क्योंकि जो यह sector है थोड़ा सा unorganized है यहाँ पे tax की manipulation बहुत ज़ादा है तो government इनको control करना चाहती है इसलिए इनके लिए special procedures बनाए गए है इनको अपने जो machines हैं जिनमें यह सब कुछ ही manufacture करते हैं उनकी details यह सी portal पे डालनी है और portal पे जल्दी ही activities जो machine की details डालने के जो form है वो active होने वाले है और government ने अब इसी के लिए इनी manufacturers के लिए एक नई penalty insert करी है section 122 capital A इसका subject है penalty for failure to register certain machines used in manufacturing of goods as per the special procedure तो after section 122, 122 capital A इसमें क्या लिखे है थोड़ा सा पढ़ते है ता कि पढ़ना का इससे लिए relevant हो जाता था कि आप मेरे साथ पढ़ ले और मैं आपको फिर brief में बता दू notwithstanding anything contained in this act where any person who is engaged in manufacturing of goods in respect of which any special procedure relating to registration of machine has been notified under section 148 तो कोई से manufacturers है वो मैंने आपको बता दिया in contravention of the sad special procedure इनको अगर follow नहीं करेंगे then he shall in addition to any penalty that is paid or payable by him under chapter 15 और any other provision तो कोई और penalty अगर उन पे लग भी रही है तो भी they will be liable to pay a penalty equal to an amount of 1 lakh rupees for every machine not so registered तो इन manufacturers को जितनी भी machine नों पे ये काम करते है उनकी detail register करनी है GST portal पे otherwise 1 lakh की penalty है then subclose 2 में बोला गया in addition to penalty penalty के साथ साथ ही every machine so register shall be liable for seizure and confiscation provided that such machine shall not be confiscated where the penalty so imposed it paid yet the registration of such machine is made accordance with the special procedure within 3 days of receipt of communication of the order of the penalty penalty भी लगाई साथ सकती है machine को अगर आप register नहीं करोगे इकला की और फिर confiscate भी किया जा सकता है उसे और फिर उसको छोडा कब जाएगा जब आप penalty भी पे कर दोगे और तीन दिन के अंदर अपनी machine को register भी करा दो गया तो इस unorganized sector को organize करने के लिए और government का जो tax revenue है उसका lowest ना हो government इन पर थोड़ा सा tight कर रही है rules इसी के according अभी penalty provision इन पर लाया गया है तो अभी GST में budget के साथ थो major changes announced नहीं किये गए है आपको मैंने बहुत ही brief में ये दोनों changes बता दिये है income tax के भी changes देख लेना बहुत important changes है आपको मज़ा आएगा ये वीडियो देखने में इसको जरूर देखना मैं इसका description और pin comment में link डाल रही है वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो like जरूर करना और आपसे मेरी छोटी सी request है कि हमारे चैनल में subscribe बटन दिया है ये आपके लिए बिलकुल free है बड़ इसे हमारी भी help होती है और आपकी भी होती है क्योंकि आपको latest updates का पता चलता है now we are on the website cagurujiclasses.com इस web page पर आपके लिए text updates का section है जिसमें हम बहुत सारे important articles post करते हैं बहुत सारे persons को reading की habit होती है तो वो इस page पर जाकर important articles read कर सकते हैं साथ ही इसी page पर हमारे courses और combo courses भी active है हमने अपनी courses launch किये हुए है income texts, GST, ITR, TDS, trademark etc courses section में आप जाएंगे तो आपको दो तरह के course मिलेंगे lifetime and limited validity के लिए तो आप जिसमें भी interested है company registration accounting आप उनमें enroll करा सकते हैं बहुत सारे persons इनका benefit ले रही हैं आप भी इनमें enroll कीजे अगर आप interested है thank you so much for watching bye bye